Class fifth subject Hindi by Diksha Dangi. आज का हमारा टॉपिक है पाठ चार, जिसका नाम है मेरा भारत महान। जैसा कि हमें पता है, हम पहले चैप्टर पढ़ चुके हैं तो अब हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज कंप्लीट करते हैं। हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन है, सही जोड़ियाँ बनाइए। जब हमने चैप्टर पढ़ा था तो चैप्टर एक कविता के आधार पर है। हमने कविता पढ़ी है तो उस कविता के बेस पे हम यहाँ मैचिंग कंप्लीट करते हैं। तो आइए मैचिंग देखते हैं। फ़र्स्ट है, जिसका पावन, इसमें क्या आएगा? भारत में ही उच्च हिमालय, गंगा जल, काश्मीर। तो मैचिंग हमें आ जानी चाहिए क्योंकि मैचिंग बहुत इजी है, जिसका पावन गंगा जल। यहाँ पर मैंने नंबरिंग की हुई है तो आपको आंसर भी मिल जाएगा, जिसका पावन गंगा जल। सेकंड देखिए, केसर। केसर में क्या आएगा? भारत में ही उच्च हिमालय, काश्मीर। केसर, काश्मीर। थर्ड देखिए, रक्षा की दीवार, इसमें क्या आएगा? भारत में ही या उच्च हिमालय? तो रक्षा की दीवार उच्च हिमालय है ना, क्योंकि हिमालय हमारी रक्षा की दीवार की तरह रक्षा करता है हमारे देश की, है ना। ऊंचे, बहुत ही ऊंचे, ऊँची पर्वत श्रृंखला है जो कि हमारे देश की रक्षा करता है। फोर्थ देखिए, कुतुब मीनार। तो लास्ट क्या बचा है? भारत में। सबको पता है कुतुब मीनार कहाँ पर है। कुतुब मीनार भारत में है। एक बार आप मेरे साथ दोहराइए तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। आंसर के साथ हम एक बार दोहराते हैं। जिसका पावन गंगा जल, केसर काश्मीर, रक्षा की दीवार उच्च हिमालय, कुतुब मीनार भारत में ही आ जाएगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फिलअप्स हैं, ये भी हमें आसानी से आ जाएँगे क्योंकि हमने कविता बहुत अच्छे से पढ़ी है। फर्स्ट देखिए, जिसकी सत्य डैश घर घर अलग जगाती है, तो यहाँ पर आंसर भी लिखे हुए हैं, जिसकी सत्य अहिंसा घर घर अलग जगाती है। सेकंड, डैश में ही ताजमहल है। सबको पता है ताजमहल कहाँ है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि आगरा में है, लेकिन वो बात भी सही है, ताजमहल तो आगरा में है, लेकिन हमारे चैप्टर में कहाँ बताया है? हमारे चैप्टर में भारत आंसर दिया हुआ है और आगरा भी भारत में है, तो हमें आंसर भारत ही लिखना है। अगर आप आगरा लिखोगे तो वो रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि वो चैप्टर के बेस पे नहीं रहेगा आंसर, है ना। तो हमें चैप्टर के बेस पे आंसर देना है, तो हम क्या लिखेंगे? भारत में ही ताजमहल है। थर्ड देखिए, सारे जग में डैश का जगमग दीप जलाया है। सारे जग में विश्व शांति का जगमग दीप जलाया है। फोर्थ देखिए, जिसका पावन गंगा जल अमृत कहलाता है। हमने मैचिंग में भी पढ़ा है, जिसका पावन गंगा जल, हमारे देश का जो पावन गंगा का जल है वो क्या कहलाता है? अमृत के समान माना जाता है।
मैचिंग हम मैचिंग के बाद हमारे फिलअप्स भी कंप्लीट हो गए हैं तो फिलअप को हम एक बार दोहरा लेते हैं, हमारे साथ दोहराइए तो आपको अच्छे से हो जाएँगे। जिसकी सत्य अहिंसा घर घर अलग जगाती है, भारत में ही ताजमहल है, सारे जग में विश्व शांति का जगमग दीप जलाया है, जिसका पावन गंगा जल अमृत कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में दीजिए। शॉर्ट टाइप आंसर्स है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न जिनको कहते हैं। तो देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, केसर की क्यारी किसे कहा जाता है? आंसर क्या होगा? केसर की क्यारी काश्मीर को कहा जाता है। हमारी मैचिंग में भी था केसर काश्मीर की, है ना। केसर की क्यारी काश्मीर को कहा जाता है। बिल्कुल ध्यान से ये पढ़ना और ध्यान से समझना, है ना। बहुत इजी आंसर है, लेकिन हमें एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे तो याद हो जाएगा। केसर की क्यारी काश्मीर को कहा जाता है। सेकंड क्वेश्चन देखो, सारे जग को मानवता का पाठ किसने पढ़ाया है? बताओ किसने पढ़ाया है? सारे जग को मानवता का पाठ भारत ने पढ़ाया है। सारे जग को मानवता का पाठ भारत ने पढ़ाया है। सेकंड थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, हिमालय को रक्षा की दीवार क्यों कहा गया है? बताओ, हिमालय की ऊंचाई के कारण हिमालय को रक्षा की दीवार कहा गया है। हिमालय की ऊंचाई के कारण, है ना, हिमालय की ऊंचाई इतनी है कि इस कारण उसे हमारे देश की रक्षा की दीवार कहा जाता है। ध्यान रखना। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, भारत ने विश्व को कौन सा पाठ पढ़ाया है? भारत ने विश्व को मानवता का पाठ पढ़ाया है। भारत ने विश्व को मानवता का पाठ पढ़ाया है। ये थे हमारे शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस जो कि बहुत इजी हैं, वन वर्ड में आंसर है। इनको एक बार और दोहरा लेते हैं ताकि हमें अच्छे से याद हो जाएं। फर्स्ट क्वेश्चन है, आप मेरे साथ दोहराइए, क्वेश्चन और आंसर दोनों को दोहराइए तो आपको दोनों याद रहेंगे। केसर की क्यारी किसे कहा जाता है? केसर की क्यारी काश्मीर को कहा जाता है। सारे जग को मानवता का पाठ किसने पढ़ाया है? सारे जग को मानवता का पाठ भारत ने पढ़ाया है। हिमालय को रक्षा की दीवार क्यों कहा गया है? हिमालय की ऊंचाई के कारण हिमालय को रक्षा की दीवार कहा गया है। भारत ने विश्व को कौन सा पाठ पढ़ाया है? भारत ने विश्व को मानवता का पाठ पढ़ाया है। याद हो जाएंगे आपको, बहुत इजी है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो या दो से अधिक वाक्यों में दीजिए। अब हमारे लॉन्ग लॉन्ग आंसर्स हैं और ये लघु उत्तरीय प्रश्न जिनको हम कहते हैं, है ना? देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत इजी है, अच्छे से पढ़ना। फर्स्ट है, भारत देश को जगत का पथदाता क्यों कहा गया है? यहाँ पर क्यों आएगा, बाय मिस्टेक हो गया है ना। भारत देश को जगत का पथदाता क्यों कहा गया है? तो पथदाता का अर्थ क्या होता है? पथ यानी रास्ता, दाता यानी दिखाने वाला। तो हमारे भारत को सारी दुनिया का रास्ता दिखाने वाला क्यों कहा जाता है? आंसर देखते हैं। भारत देश को जगत का पथदाता इसलिए कहा गया है क्योंकि भारत ने विश्व को मानवता का पाठ पढ़ाया है। भारत ने ही नहीं, यहाँ पर नहीं नहीं आएगा, भारत ने ही सारे जग को उन्नति का रास्ता दिखाया है। सारे जग को मतलब सारे संसार को उन्नति का अर्थ होता है विकास के रास्ते पर चलना, कि हमें अपने देश को, देश की उन्नति कैसे करनी है, हम आगे मतलब हर चीज़ में आगे कैसे बढ़े कि हमारा देश नंबर वन कहलाए। तो हमारे भारत ने पूरी दुनिया को सिखाया है कि उन्नति के रास्ते पर कैसे आगे बढ़ा जाता है, हर फील्ड में हम कैसे अपने आप को विकसित करें, है ना। तो ये हमारे भारत ने ही सिखाया, इसलिए हमारे भारत को पथदाता यानी कि रास्ता दिखाने वाला कहा जाता है। एक बार और पढ़ लेते हैं। भारत देश को जगत का पथदाता इसलिए कहा गया है क्योंकि भारत ने ही विश्व को मानवता का पाठ पढ़ाया है। भारत ने ही सारे जग को उन्नति का रास्ता दिखाया है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। जिसकी सत्य अहिंसा घर घर अलग जगाती है से कवि का क्या आशय है? जिसकी सत्य अहिंसा घर घर अलग जगाती है से कवि का आशय है कि भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जिसने सारे जगत को सत्य और अहिंसा के रास्ते पर चलना सिखाया है। भारत के प्रत्येक घर में सत्य और अहिंसा की झलक परिलक्षित होती है। जिसकी सत्य अहिंसा घर घर अलग जगाती है, मतलब कि भारत के हर घर में सत्यता और अहिंसा आपको देखने को मिल सकती है, है ना। सत्यता मतलब किसी ना किसी भावना में लोगों के अंदर भावना होती है एक दूसरे के प्रति, है ना। तो ये सत्यता और अहिंसा एक दूसरे को हानि ना पहुंचाना है। भारत में विशेष तौर पर एक दूसरे के प्रति सहानुभूति, प्रेम की भावना परिलक्षित यानी दिखाई देती है, एक दूसरे के प्रति प्रेम दिखाई देता है। ऐसा आगे के देशों में जो भी दूसरे देशों में इतनी भावनाएं, सत्यता, अहिंसा नहीं दिखाई देती है जितनी हमारे भारत में दिखाई देती है। हमारे भारत की सभ्यता, संस्कृति, है ना, पूजा पाठ सभी अलग है। तो ये हमारे भारत की एक विशेषता है। इसलिए कहा जाता है कि जिसकी सत्य अहिंसा घर घर अलग दिखाती है, अलग दिखाती है मतलब परिलक्षित होती है, उसकी झलक हमें देखने को मिलती है।
थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कौन कौन सी प्रसिद्ध इमारतें हैं, उनके नाम बताइए। तो भारत में कुतुब मीनार, ताजमहल, लाल किला और खजुराहो के मंदिर जैसी प्रसिद्ध इमारतें हैं। और भी बहुत सी इमारतें हैं, लेकिन कुछ इमारतों के नाम हमने यहाँ पर लिख रखे हैं तो उनको याद कर लेते हैं। कुतुब मीनार, ताजमहल, लाल किला, खजुराहो के मंदिर जैसी प्रसिद्ध इमारतें हैं। विश्व को भारत ने किन किन बातों की शिक्षा दी है, बताइए। विश्व को भारत ने सत्य, अहिंसा, मानवता, एकता, प्रेम पूर्वक आपस में मिलजुल कर रहना, दूसरों के सुख दुख में सच्चे हृदय से एक दूसरे का साथ निभाना, उन्नति के रास्ते पर चलना आदि बातों की शिक्षा दी है। ये सारी बातें हम शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस में और भी क्वेश्चंस में पढ़ चुके हैं, तो इन सबको मिलाकर हमने ये वाला आंसर बनाया है। इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं। विश्व को भारत ने, यहाँ पर नहीं आएगा, विश्व को भारत ने सत्य, अहिंसा, मानवता, एकता, प्रेम पूर्वक आपस में मिलजुल कर रहना, दूसरों के सुख दुख में सच्चे हृदय से एक दूसरे का साथ निभाना, उन्नति के रास्ते पर चलना आदि बातों की शिक्षा दी है। ठीक है।